हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी का ध्यान में रखते हुए सिक्सटी सिक्स बीपीएससी पीटी का हिस्ट्री का question bank कराया जा रहा है ताकि आपका रिवीजन हो सके। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखें, भारतीय इतिहास के प्राचीन भारत से है। निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जुते हुए खेतों के निशान मिले हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा कालीबंगन। इसकी व्याख्या देखिए, सिंधु सभ्यता की खोज वर्ष 1921 में दयाराम सहनी ने किया था। यह रावी नदी के तट पर स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान जुते हुए खेत के प्रमाण कालीबंगन से प्राप्त हुए हैं। कालीबंगन राजस्थान में स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान नर्तकी की कांस्य मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। अगला क्वेश्चन देखिए, त्रिरत्न या त्रिरत्न जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा जैन धर्म से संबंधित है। इसकी व्याख्या देखिए, सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था, सटीक क्रिया का संबंध जैन धर्म से है। इन तीनों को सम्मिलित रूप से त्रिरत्न या रत्नत्रय भी कहा जाता है। यह त्रिरत्न आध्यात्मिक मुक्ति के लिए आवश्यक है। जैन धर्म की स्थापना ऋषभ देव ने की थी। इसके वास्तविक संस्थापक चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी को माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगीति कश्मीर में आयोजित की थी? तो इसका आंसर हम लोग देखें तो ये हो जाएगा कनिष्क। इसकी व्याख्या हम लोग देखें, चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन कुंडलवन कश्मीर में किया गया था। इस संगति का आयोजन कनिष्क के शासनकाल में वसुमित्र की अध्यक्षता में आयोजित की गई थी। इस संगीति में बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में विभाजित हुआ था। अब हम लोग चारों बौद्ध संगीति के बारे में देखें तो प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह राजगृह में हुआ था। शासनकाल अजातशत्रु और समय चार सौ तिरासी ईसा पूर्व महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। वही द्वितीय बौद्ध संगति के बारे में देखें तो यह वैशाली में हुआ था। शासनकाल कालाशोक और समय तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व और अध्यक्ष सर्वकामी। अगला है तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुई अशोक के शासनकाल में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व मोगलीपुत्र तिस्स के अध्यक्षता में। चतुर्थ बौद्ध संगति कुंडलवन कनिष्क के शासनकाल में ईस्वी के प्रथम शताब्दी और अध्यक्ष वसुमित्र के द्वारा हुआ था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, निम्न में से किस भारतीय दर्शन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा वैस वैशेषिक, डी ऑप्शन। इसकी व्याख्या देखिए, परमाणु दर्शन का सिद्धांत वैशेषिक दर्शन कणाद द्वारा प्रतिपादित किया गया था। न्याय दर्शन का संबंध गौतम से है, वहीं सांख्य दर्शन का संबंध कपिल मुनि से है।
अगला खंड हम लोग देखें, भारतीय इतिहास मध्यकालीन भारत से क्वेश्चन है। किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त और लौह की नीति अपनाई? तो इसका आंसर हो जाएगा बलबन। इसकी व्याख्या देखें, रक्त और लौह की नीति का प्रतिपादन दिल्ली के सुल्तान बलबन द्वारा किया गया था। रक्त और लौह का तात्पर्य अपने शत्रुओं के प्रति कठोर नीति से है। राज दरबार में सिजदा और पैबोस प्रथा का शुरुआत बलबन ने ही किया था। इसे उलूग खां के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? तो इसका आंसर हो जाएगा चोल। इसकी व्याख्या देखिए, चोल वंश का संस्थापक विजयालय था। इस वंश की राजधानी तंजौर थी। राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में यह वंश अपने चरमोत्कर्ष पर था। इसने गोंगोई कोई की उपाधि धारण की थी। चोल साम्राज्य के समय बड़ी संख्या में शिलालेख तथा तांबा के प्लेट का निर्माण किया जाता था। चोल शासकों के उत्तर मेरूरु शिलालेख के माध्यम से किया जाता था। चोल शासकों के उत्तर मेरूरु शिलालेखों के माध्यम से हमें चोल काल का ग्राम प्रशासन के बारे में जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, परचिनकारी यानी कि पेट्रा ड्यूरा किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि दीवारों में अर्धकीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना। इसकी व्याख्या देखिए, पेट्रा ड्यूरा से तात्पर्य दीवारों के अर्धकीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करने से है। पेट्रा ड्यूरा पर्चिकारी इंडो इस्लामिक वास्तुकला का उदाहरण है। इसमें उत्कृष्ट पत्ती से कटे व जड़े हुए, तराशे हुए, चमकाए हुए रंगीन पत्थरों के टुकड़ों से पत्थर में चित्रकारी की जाती थी। यह सजावटी कला थी। इस कला का प्रयोग मुगल काल में प्रारंभ हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए? तो इसका आंसर हो जाएगा अकबर। इसकी व्याख्या देखें, अकबर के शासनकाल में चित्रकला को काफ़ी सुनियोजित तरीके से विकसित किया जाता था। चित्रकला को बनाने में बनाने वाले कलाकारों के लिए कारखाना और तस्वीर खाना बनाया गया था। ये कलाकार इन स्थानों पर चित्रों को बनाया करते थे, लेकिन चित्रकारी का स्वर्ण युग जहांगीर के शासनकाल को माना जाता है। लेकिन चित्रकारी का स्वर्ण युग जहांगीर के शासनकाल को माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय इतिहास आधुनिक भारत से इनमें से किन में अठारह सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? तो इसका आंसर ई होगा, क्योंकि सभी ने लिया था। इसकी व्याख्या देखिए, अठारह सत्तावन की क्रांति में उपयुक्त में से सभी लोगों ने सक्रिय रूप से भाग लिया था। नाना साहब ने कानपुर में, बेगम हजरत महल ने लखनऊ में, मौलवी अब्दुल्ला फैजाबाद तथा बहादुर शाह ने दिल्ली में भाग लिया था। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी बी डी सावरकर ने अठारह सत्तावन की क्रांति को भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा था।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई थी जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन नहीं था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1935 का अधिनियम। इसकी व्याख्या देखें 1935 के भारत सरकार अधिनियम को जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि यह एक ऐसी कार है जिसमें ब्रेक तो है परंतु इंजन नहीं है। यह अधिनियम भारत में संघीय व्यवस्था पर जोर दिया, लेकिन भारत की स्वतंत्रता के विषय में मौन रहा, जिसके कारण भारतीयों द्वारा इसकी आलोचना की गई। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, दांडी यात्रा कितने दिनों तक चली? तो ये 24 दिनों तक चली। तो इसका हम लोग व्याख्या देखें, महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा का प्रारंभ 12 मार्च 1930 को साबरमती से किया, जो 6 अप्रैल 1930 को दांडी में जाकर समाप्त हुआ। इसे नमक सत्याग्रह के नाम से जाना गया। गांधी जी द्वारा आयोजित दांडी यात्रा 24 दिनों तक चली थी। यह यात्रा नमक पर लगाए गए अवैध कर के खिलाफ था। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ई है। इसकी व्याख्या देखें, बिस्मिल अजीमाबादी बिहार के क्रांतिकारी थे, जिन्होंने 1921 में सरफरोशी की तमन्ना गजले को लिखा था। हालाँकि इस गजल को प्रसिद्ध राम प्रसाद बिस्मिल ने बनाया था। गजल की यह पंक्तियाँ आज़ादी के संघर्ष के दौरान क्रांतिकारियों ने नई ऊर्जा का संचार करती थी। अगला क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन। इसकी व्याख्या देखिए, 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई, जिसे 16 अक्टूबर 1905 को लागू किया गया था। बंगाल विभाजन के विरोध में संपूर्ण देश में स्वदेशी आंदोलन मनाया गया था। इस आंदोलन में भारत में बने माल का प्रयोग करके एवं विदेशी माल का बहिष्कार करके साम्राज्यवादी ब्रिटिश को आर्थिक हानि पहुंचाने का प्रयास किया गया। अगला क्वेश्चन है, इनमें से उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमों के पक्ष में पेश हुए वकील थे, तो इसका आंसर हो जाएगा भूलाभाई देसाई। इसकी व्याख्या देखें, आज़ाद हिंद फौज के अधिकारी कर्नल प्रेम सहगल, कर्नल गुरुबख्श सिंह तथा मेजर जनरल शाहनवाज खान पर 1945-46 में संयुक्त रूप से मुकदमा चलाया गया, जिसमें इस पक्ष में भूलाभाई देसाई ने वकालत की थी। अगला क्वेश्चन है, मैडम कामा ने भारत की त्रिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो इसका आंसर हो जाएगा स्टुटगार्ट में। इसकी व्याख्या देखिए, मैडम कामा ने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रतीक के रूप में 22 अगस्त 1907 सातवीं अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस को स्टुटगार्ट में भारत का प्रथम राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। मैडम भिकाई जी कामा को भारतीय स्वतंत्रता की जननी या माँ भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी जोड़ी सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी आर दास देशबंधु सही है। इसकी व्याख्या देखें, व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुने जाने वाले प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे थे। चितरंजन दास को देशबंधु के उपनाम से जाना जाता है। श्याम जी कृष्ण वर्मा ने लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना 1905 में किया था और 1907 में हुए सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने किया था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा छब्बीस एक उन्नीस सौ तीस। इसकी व्याख्या देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के दौरान समाजवादी नेता जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी नदी के तट पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया था तथा 26 जनवरी 1930 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज दिवस मनाने की घोषणा की गई थी। स्वतंत्रता के पश्चात इस दिवस को गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950 के रूप में अपनाया गया। अगला क्वेश्चन है, बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा महात्मा, सॉरी, इसका आंसर है रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा शुरू की गई। इसकी व्याख्या देखिए, रॉबर्ट क्लाइव द्वारा वर्ष सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल में द्विशासन प्रणाली लागू की गई। इसे सत्रह सौ बहत्तर में वारेन हेस्टिंग द्वारा समाप्त किया, कर दिया गया। इसके तहत अधिकार अंग्रेजों ने अपने पास रखे और कर्तव्य भारतीयों को थोप दिए। वारेन हेस्टिंग बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। ये एकमात्र गवर्नर जनरल थे जिन पर महाभियोग के मुकदमा चला था। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से किसने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया? तो इसका आंसर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद। इसकी व्याख्या है, ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे में शिकागो, अमेरिका में आयोजित धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। इस सम्मेलन में दुनिया भर के धर्म प्रतिनिधियों के हिस्सा लिया था। स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम नरेंद्र दत्त था। यह भारत के भारत का अत्याधुनिक गुरु माना जाता है। इन्होंने अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? तो इसका आंसर हो जाएगा सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। इसकी व्याख्या देखिए, स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद कांग्रेस के विभिन्न नेताओं ने असंतोष था। इसी विवाद को लेकर मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने अलग होकर स्वराज पार्टी का गठन किया था। इसका मुख्य उद्देश्य व्यवस्थापिका सभाओं में प्रवेश कर सरकार की नीतियों का आलोचना करना था। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण जिन्होंने इंडिगो की खेती वाले किसान के दमन का चित्रण किया, किसने इसकी रचना की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दीनबंधु मित्र। इसकी व्याख्या देखिए, नील दर्पण नाटक के रचनाकार दीनबंधु मित्र थे। यह नाटक नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ पर आधारित है। इसे इसमें नील किसानों की दुर्दशा पर चर्चा की गई है। नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद मधुसूदन दत्त ने किया था। नील विद्रोह की घटना बंगाल के नदिया जिले में हुआ था, जिसका प्रमुख नेता दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास थे। अगला क्वेश्चन देखिए, 1760 का प्रसिद्ध वांडीवाश का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रांसीसी। इसकी व्याख्या है, 22 जनवरी 1760 को अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य वांडीवाश का युद्ध हुआ था। यह एक निर्णायक युद्ध था जिसमें फ्रांसीसी सेना की हार हुई थी। वांडीवाश के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व आयरकुट ने किया था। इस युद्ध के पश्चात यह तय हो गया था कि भारत पर स्वामित्व अंग्रेजों का होगा। वांडीवाश तमिलनाडु में थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया? तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय परिषद अधिनियम 1909। इसकी व्याख्या देखिए, भारत में प्रथम निर्वाचन मंडल का प्रारंभ भारत परिषद अधिनियम 1909 द्वारा किया गया था। इस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। इस अधिनियम के तहत भारत में पृथक निर्वाचन की व्यवस्था पहली बार अपनाई गई। अगला क्वेश्चन हम लोग देखिए, 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा सिंहभूम। इसकी व्याख्या देखिए, कोल विद्रोह सिंहभूमि के क्षेत्र में हुआ था। इस विद्रोह के प्रमुख नेता बुद्धो भगत मदारी महतो थे। यह विद्रोह 1831 से 32 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा श्याम श्यामल दास कॉलेज भावनगर। इसकी व्याख्या देखिए, गांधी जी की प्रारंभिक पढ़ाई राजकोट में हुई। मैट्रिक उत्तीर्ण होने के बाद उन्होंने भावनगर में श्यामल दास कॉलेज में पढ़ाई की। उसके पश्चात उन्होंने इंग्लैंड में जाकर पढ़ाई की। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर दिया जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.